Hello dear students, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. और दो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में आज बात करना है। देखिए, एक तो है कल का जो एग्ज़ाम होने वाला है, जो मॉक टेस्ट, वो मैं रिक्वेस्ट करूंगा जितने भी सारे स्टूडेंट्स हैं makaut के अंडर में, सभी स्टूडेंट्स प्लीज़ अटेंड कीजिए, क्योंकि स्पेसिफिकली ये जिस जो लोग स्टूडेंट्स पहले नहीं दे पाए थे ये उनके लिए भी है। और ये रिक्वेस्ट भी कहा गया है, किया गया है कि जितने सारे स्टूडेंट्स हैं वो फिर से एक बार दें, so that they can become familiar. और हाँ, मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ आप सभी लोगों से डिस्कशन करना चाहूँगा यहाँ पे कि देखिए, कुछ प्रॉब्लम्स थे पहले सिस्टम में, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम लोग कहते हैं, उसमें जो प्रॉक्टरिंग सॉफ्टवेयर उसमें है, तो वो वाला जो प्रॉब्लम्स था, प्रॉब्लम्स सॉल्व, ज़्यादातर जो प्रॉब्लम्स था सॉल्व किया गया है। और कल उसका भी एक ट्रायल रन है कि जितने भी सारे प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व, सारे सॉल्व हुए हैं कि नहीं। तो इसके चलते हम ये रिक्वेस्ट करूँगा मैं सभी स्टूडेंट से, प्लीज़ आप अटेंड कीजिए। ये अटेंड करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आपका जो स्किन है, यानी कि आपका जो फेस है, ये फेस आपका रिकॉग्निशन करेगा और ये रिकॉग्निशन प्रोसेस ठीक तरह से हो रहा है कि नहीं ये भी देख लेंगे वो लोग। और देखिएगा, पिछले वाला जो नोटिस था वहाँ पे एक बात स्पेसिफिकली कहा गया है कि जब आप कोई अपना डिजिटल एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे शायद एक ऑप्शन आएगा जहाँ पे आप अपना लेटेस्ट जो फोटोग्राफ है, यानी कि आप अपने मोबाइल से एक लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ उठा लीजिए और उसको डालिए वहाँ पे, तो आपका जो फेस रिकॉग्निशन का जो मेन प्रॉब्लम जो दिखा रहा था, प्रॉब्लम शायद आ, नहीं रहेगा। फिर कल ही हम लोगों को पता चल जाएगा। और एग्ज़ाम के दिन, ओरिजिनल जो एग्ज़ाम है उसके दिन अगर सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो कुछ आ, आ, क्या कहूँ मैं आप लोगों से कि उस दिन आप मोबाइल, देखिए मोबाइल से आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, क्योंकि अगर आपके पास और कोई दूसरा साधन ना हो, सिर्फ मोबाइल ही आपके पास है, तो मोबाइल से आप कैसे अच्छे तरीके से, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मोबाइल जो होता है उसमें बहुत सारा सेंसर लगा होता है और वो हिलते हिलते डुलने से आ, कुछ प्रॉब्लम्स आ जाते हैं उसमें। तो आपको अगर वार्निंग ना चाहिए या फिर और कुछ ऐसा कोई वार्निंग आपको ना मिले, तो इसके चलते मैं एक नया वीडियो ला रहा हूँ कि कैसे आप मोबाइल से सिक्योर तरीके से एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो वो वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ मैं ये बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि देखिए, you need to remember the actual points during the actual D day. So इसके चलते मैं और एक बात आप लोगों से कहना चाहूँगा कि देखिए, आप एग्ज़ाम तो देंगे ही ज़रूर, लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों का जो पढ़ाई है पढ़ाई भी जारी रखिए। मैं नोट्स भी आप लोगों के लिए ला रहा हूँ सीरीज़ में, आज ही कुछ रिलीज़ करूँगा। तो with this I come to an end. Thank you very much. Don't forget to subscribe Soumen Nath YouTube channel.